नमस्कार मौँद्य पन्डि स्वागत से मेरे चैनल मा आज अको वीडियो मा आमी चाहिए फेज फेलियर रिले या सिंगल फेज प्रिवेंटर रिले को बारे मा आमी चिक्छाँ फेज फेलियर रिले की हो रहा यो कश्री काम गर चाहिए रहा यसको एप्लिकेशन या कनेक्शन यह सब्बय आमी यो वीडियो मा शिक्छाँ खास मा मैं चाहिए अईले चाहिए रिले को सिरीज स्टार्ट गर आचो रिलेज को 45 चोटा वीडियो बनाई सक्याचो अब तिन चाहर ओटा अजय आऊँ चाहला तेसपची अरको सिरीज स्टार्ट गर चो तो पहले आको पनी वीडियो अरू हेर देगानू मा यो वीडियो को डिस्क्रिप्चन बक्स मा आल दिन चो तेसको लिंक आपाु पासिय को बारे मा जंतावे और लाई सक्षप्ट चाहला है तो अब हमी स्ताट गरू फेज फेल्यर रिले क्यों बनने रा शो वाट इस फेल्यर रिलेह तो डिस्टार्इज the phase break, phase sequence, under voltage, over voltage and phase unbalance. If any parameter changes at that condition, it trips the MCCB, contactors and start and stop the DG. So, phase failure really, what do you do? So, phase break, phase break, phase break, phase break, phase sequence, सिक्वेंस मोनीटेर गर्षा, खास मा यह स्री हामी R, Y, B तीनवाटा फेज हुन्छा, red, yellow, blue, तेलाई पनी मोनीटेर गर्षा, यहुटा सिक्वेंस मा, R, Y, B मा चाकी चाहिना, यह दी Y, R, उल्टो भाव वने, एलेसेंस गर्षा, यह अबाब फेज सिक्वेंस मा चाहिना बन और भोल्टेज मा चाह बने, तेयो केस मा पनी यह भोल्टेज लेके गर्षा, मोनीटेर गर्षा, ट्रिफान देंचा, अरको मा ओबर भोल्टेज चाह बने, तेयो केस मा पनी के गर्षा, यह फेज फेलियर रिले ले ट्रिफान देंचा, अरको चाहिना आमरो फेज अन्बा फेज अन्बालेंस को कंडिशन मा पनी यो रडिले लेक्ये गर्षा ट्रिफान देंचा फेज अन्बालेंस बने को क्यो यो मानो तीनोटा फेज र, y, b अब यो दुटेई को बीच मा आमरो जुन 415 भोल्ट हुँँचा याब यो दुटा फेज को बीच मा जुन सिमेट्रिकल 415 भोल्टेज चा त्यों चाहिए एकदम बैलेंस भोल्ट हुँँचा इनकेश कुनी कारण भास, कुनी फॉल्ट भास दुटा फेज भीच यो दी भोल्टेज अन्बैलेंस बहा हुँआ अब शपोज मानों 300 मा जहरे बने या 375-380 मा बहा बने अब अरको फेज मा चार्शे अरको फेज दुएटा बीच चार्शे पंद्र चार्शे यो अरको दुएटा बीच तिन चाह बने यो दुटेमा के वो अन्बैलेंस बहा हुँँचा यस्तो केस मा आमरो सिस्टम अरू डायमेज हुँँचा आमरो एकुप्मेंट आरू येदी थिरी फेज मा चली राको एकुप्मेंट आरू तेई भाराद येव केस मा पनी येले सेंस गरचा और ट्रिप हान दिन चा तो यो जत्ती चा यो पैरामिटर इनकेस के ही खाल्ट भाव अने यो कंडिशनर मा यो रिले ले सेंस गरचा और के गरचा ट्रिप हान दिन चा अमरो यादी इनकेस अमी एटी एस पैनल मा यूज गरए आशा वने अटो स्टार्ट डिजी मा इनकेस आमरो यूटिलिटी लाइन या बनो एन येकु लाइन गापो खन्मा इसे लाइ स्टार्ट कमांड दिन चा यो सबबय केस अरो मा चाहिए हमी यो फेस फेलिया रिले लाइ यूज गरना सक्चा अब यो फेस फेलिया रिले लाइ हमी फेस प्रिवेंटर रिले पनी बन्चा या सिंगल फेस प्रिवेंटर रिले पनी बन्चा अब यो चाहिए हमी फेस फेलिए रीले कीने यूज गरचôn? हमी येलाई कीना सरकित मां इंप्लिमेंट गरी राखनriage पर? कीना हमी एडिटिस्नल कास्ट ये लाई बट्चेज हे了吧 गरी राखने पर? तेस्को रीजन राई provocative चाहिए हमी है रहो अब अमिले खास मा कीन चाहियो कोई यो फेज फेरियल रिले जेसको लागी मा तमा योड़ले दियोटा एक्जाम्पल बाटा मा बुजाउन चाहांचु सपोज योटा थ्री फेज इंडेक्शन मोटर हो यो चाहिं यहां थ्री फेज पावर बाटा यहां चली रहाँचु ठीक्शा बिच मां कॉंट्राक्टर शा ठीक्शा यो आर बाटा चली बाटा अनि आर वाई बी यो तीन वोटाई फेज सप्लाई बाटा यो चली रहाँचु थीचे यो मोटर यहां चली रहा चाईल्या यो बिज मा स्टार ओला त्यो कंडिशन मा मिले वनेको यो चली रहा चाई स्टार पनी इसमा मानों DOL स्टार यूज़ गवा रहा चाई यो चली रहा चाई अब सडेल नी in case कुने phase ब्रेक भो मानों यो आर phase ब्रेक भो अब त्यो कंडिशन मा के उन्चा आमरो यो मोटर अब दू योटा फेज बाटाने चलने भो Y रबी अब येदी in case long time समा Y रबी दू योटाई फेज मा यो मोटर चलने भने त्यो मोटर जलना जान्चा अब त्यो मोटर जलने भने त्यो को आब रिवाइन्डिंग को कोस्ट के उन्चा पहिला आजस्ते त्यो रिवाइन्डिंग गरे रपनी पहिला आजस्तो नाय आजस्तो मोटर तहु दै न आब रिवाइन्डिंग को कोस्ट पनी धेरे जान्चा ठीक्सा अब यह उटा रिवाइडिंग गरना लाई चाहिए अब दस हजार पंदर हजार जालाज जे होच त्यो रेटिंग अंसर कैपसिटी अंसर मोटर को त्यो जान्च यह अब कोस्ट एक्स्ट्रा भो अब यो कुरा लाई बचाउनों लाई चाहिए हमें के गर्चों यहा फ्च फेल्ययर रिले चाहिए इंप्लिमेंट गर दे वहने यो के यो circuit मा, in case अब breakout भाववन, त्ये case मा की गर सा, यो phase failure, relay, less chance गर सा, अनी यो, अनी यो, contactor लाइग, trip गर आउँछा, अनी motor लाइग, की गर सा, यो, यो condition मा, यो motor लाइग, प्रोटेक्ट कर सा, अब यस ते और को example हे रहूँ, सपोज यहां, motor सा, ठीक्छा, similarly, यो motor, हमरो 3-phase बाटा चले डाऊचा, यह 3-phase motor, R, Y, B, R, Y, B, ठीक्छा, अब यो motor ले, योटा conveyor belt लाइग, यह सो घुमाई रहा आशा, ठीक्छा, यो conveyor belt, यो direction मा, हमरो घुमाई रहा आशा, अनी यह मानों, कुनाई, समान छा, यो factory वारू मा पान, यामी यूज गर्छा, मानों, यह ये था बाटा बोटल भडे रहा आए, यो बोटल चाहि, यह कुनाई, बिस्कुट नहीं बनो, यह कुनाई, माटेडियलो, यह चाहि यो बोटल नहीं बनो, यो बोटलो, अनी यो बोटल लाई चाहि, यो गन्वेयर बेल्ट ले एसो करे रहा, यह चाहि, आमरो पैकेजिंग हुछ, यह मानों, पैकेजिंग बलाव, यह चाहि यह समा आए रहा, पैकेज हुन्छ, अब जब यो मोटर चल्दा खेरी, रनिंग कंडिशन मा, यो बोटल अरु हीडेरा यह से टावल गर्श, अनी यह समा चाहि, यो अमरो रैक मा, यह पैकेजिंग उसमा, आउंच यह समा, ठेक्छा, अब यो चाहि आर, वाई, बी ले चल्ली राच, इन केस, बाईर बाट कुने मिस्टेक ले उन्छ, नी, क्राम गर राको बेला, सेक्वेंच चेंज गर दियो, अब त्यो केस मा के हुँँच, अब यो आर के भो, वाई भो, और वाई के भो, आर भो, ठीक्छा, अब यो केस मा के हुँँच, अब हमिले ठाश, यह दि कुने मोटर को, फ्रिफेज इन्डेक्शन मोटर को, यह दि कुने फेज चेंज गरे फेज सीक्वेंच चेंज गरे भने इंटरचेंग गर दिया भने तो केस मा के होंच मोटर को डायरेक्षन चेंज हुनच अब यह एसरी कन्वेयर बेल्ट हामड प्लांट एसरी चली रहा अश यो डायरेक्षन मा एता बोटल आमिलाइस खास में यते गर्नू पर्ने हो अब इन केस यह फेज सीक्वेंच चेंज भह पने उल्टो भह पने आर को वाई मा वाई को आर मा तेए केस मा अब के वह यह मोटर को डायरेक्षन चेंज हुनोगे एता होने बोТакल यह डा गई राथ ज़ा यह सब आमरो बोटल आल आरो यह सब आमरो जुन समान अरू ऑल सब च इवेन मेकनिकल डायमेज अरूपनी हुना शकने सम्मामना दे रही हुन्छा अब यो कुरा लाई चाहिए हमें प्रोटेक्ट गर न लाई अब यहां चाहिए हमें यादी फेज फेलियर रिले राख दियो बने यो सर्किट में इंप्लिमेंट गर दियो बने हमेलाई थाच्छ यो अली चाहिए यो पनी प्रोटेक्ट गर चा फेज सिक्वेश अब इनकेश यो चेंज भव को खंड मा केए हुन्छा फेज सिक्वेश लाई चेंज गर चाहिए यो चेंज भवाव बनेरा प्रोंते के और येले कमांड दिन्छा डेनnaire लाई spr quator की बैसके हां जता руɪ मोटर पनी मुटर टूंद नोइज अंबर इसलों की मीलियो त्यों मोण हो त्योंस सकतर चेращेए रेतल्ड रॉर्य आई त्योंस कीरात करने और Weegean Solid Trade ीसीलले रॉप देशे को धार्सतर फेरी केशा पेलत स्बाव आई वाइ चाहिए आमी लाई कीछा उफेक पार दाइने यो जन्या आमम्रो प्रोटेक्शन लेवल बौर्टचा आमरो यो सिस्टम आरूको ते वर्या आमी क्या गार्शान। यो फेस फिलेयर रूर्या रू हमी प्राय यूज गार्शाओ रहा रहा में रेकमेंड पनी गर्षां यूजगरों गाने रहा अब यो काश्री काम गर्षा दा आउपूट रिले इस इनर्जाइज वन अल थ्री फेजेस आर प्रजेंट अन दा फेज कंडिशन लाग वोल्टेज अन फेज सिक्वेंच आर कॉरेट अब यो रिले जुन्छा नी यो रिले कुन बेला इनर्जाइज हुन्छा इनर्जाइज हुन्छा मैंस कुन बेला यो एक्टिव हुन्छा यो फेज फेलियर रिले जब हामरो तीन ओटाई फेज भोल्टेजेज परजेंट हुन्छा, तीन ओटाई फेज परजेंट हुन्छा सपोज मानाँ R, Y, B यो तीन ओटाई परजेंट भाव को बेला और फेज कंडिशन अरुश सही भाव को बेला अब फेज कंडिशन सही भाव बहने को की हो हमरो जन सेटिंग अंसार अंडर वोल्टेज, ओबर वोल्टेज जोन सेटिंग अंसार त्यों अंसार चाहिए हमरो वोल्टेज मेंटेन हुनु पर्यो कुने फेज अन्बालेंच वोल्टेज हुनु भाव ना या फ्यर सिक्वेंच चाइण आरॉआईबी नाई सिमेट्रीकली होनुपरयो त्यों क्ये स्मा मात्र यो रिले चाइण एक्टीबेट हुन छा थेक्चा सपोज यो रिले चा यो रिले भो यायन ये स्मा चाइण यो कमञ टार्मिनल हो र यो हानो भो तो यो NC भूँआ अनि यो चाहिए आमरो Common Terminal हो अब यो Relay आमरो छा अब यो NC contact हो यो NO contact अब यदि सब्बबब कुरा ठीक छा वान्य सब्बब कुरा मींज आमरो Face Sequence R, Y, B पनी सठीक छा और सब्बब फेज जारू पर्जेंट छा, सब्बब एबलेबल छा पावर ठीक छा, कुनाई कट आचाहिने केई चाहिना और अरू चाहिए हामरो Face Unbalance छाहिना voltage अरू प्रोपर कंडिशन मा हो तियो कंडिशन मा मात्रा चाहिए हामरो क्योंच यो Face Failure Relay चाहिए एक्टिबेट होंच तियो कंडिशन मा मात्रा चाहिए यो Relay चाहिए Energized हुनच और इनकेस केई Fault आए भने तियो parameter और यो parameter मा देकुने केई Fault आभने तियो केस मा फेरी यो Relay ले Sense गर चाहिए और यो De-Energize Deactivate हुनच Deactivate हुनच Deactivate हुने वेला मा फेरी जुन N-O-N-C थे फेरी N-O बन्छा N-C जुन N-O थे फेरी N-C बन्छा यह सरी नहीं हम्रो Contact चेंज हुनच अब यो Contact लाई हम्रो यूज गरेरा हम्रो Application like Motor Starter हम्रो LT Panel हरुमा आनो उन्हें MDB मा तेस्तो अरुमा चाहिए आरु ATS Panel मा तेस्तो अरुमा चाहिए आमी यूज गर्ना सक्छाँ तो अब आमी चाहिए Real View तीरा इसको लागाँ Real Cost उन्छा त्यो तीरा लागाँ यो Phase Failure Relay यहाँ चाहिए मोईले BSP-D1 Phase Failure Relay लियेको यो चाहिए BSP-D1 वनेको मोडल हो यो चाहिए Mini Lake Company ले यहाँ आम्रो Mini Lake Company यह चाहिए आम्रो Phase Failure Relay यहाँ आम्रो Relay View करते पैनल मा हेर नू भाव वनेश तो बुझनू परचे क्यो Phase Failure Relay वनेरा तरह तेस्मा हेरी आलमुस यहाँ आम्रो शक्नुन चाहिए BSP-D1 हो यो मोडल हो अनि यह सीरियल नंबर हो अनि यहाँ चाहिए Axillary Supply अब यह एक्जूलारी सप्लाई भने को यह एलाई ओपरेटिंग गरने रिले लाई ओपरेटिंग गरने यह बोल्टे चो यहाँ आब देया चाहिए सिंगल फेज देया चाहिए 220 होला, 215 बोल्ट होला तरह यहाँ केशा यह 415 बोल्ट देया चाहिए यहाँ फेज को भोल्ट देया चाहिए ठीक्सा? अनि यह चाहिए जुन हम्रो L1 रा L2 इंडिकेटर हो इनकेश अन भावको बेला सब ठीक ओके चावन सब यह ग्रीन बाल्ट चा अन को कंडिशन मा इनकेश कुने फाल्ट आवने के आवने तो ट्रिप को कंडिशन मा यह रेड बाला इंडिकेटर यह LED बाल्ट चा अब यह टॉर्मिनल सरुग हो R123 अनि यह अरको 7 8 9 अरको चाहिए हम्रो 13 15 अब यह चाहिए यह इसरी डारेक्ट हेरे रह आमी भना सक्द आउं की कुन टर्मिनल कुन हो बल्ट त्यवलह सर्कीट डाइग्राम हेरे यह का आच कुन कुन टर्मिनल हो बल्ट त्यांचां अनिस परका सटार्ट काँछ ere अबहीं दिख को किले benefits एक भी साइड को विऊ में इताले आछुर्माइ यह साइड मां शायो यह कुरायो रिलेको यहान चाहि यहाम रो यह vsp d1 भो यो phase failure रिले हो यो mini lake को यहाँ चाहिए यहाँ अब अब यहाँ को connection diagram यह circuit diagram wiring diagram यहाँ हेटना सकना हुँँच यह 1 2 3 1 भने को L1 हो R हो यहाँ चाहिए 1 R हो और 2 भने को Y हो यह Y हो और 3 भने को यह B हो यहाँ चाहिए आमी तीन ओटाई फेज हामी system को यहाँ चाहिए connect गर न सक्छाँ तीन यहाँ चाहिए connect गर न सक्छाँ अब यहाँ चाहिए आम दाखेरी 7 र 8 नम्मर जून चाहिए हमरो coil supply टर्ण आलो यहाँ चाहिए यो 7 र 8 हो यहाँ चाहिए हामी coil supply connect गर चाहँ auxiliary supply आपस जती चाह दी एको रेटिंग अन्छा यहाँ चाहिए आमरो रेटिंग कती चा 4 15 बोल्टेज तीन नम्मर जून चाहिए आमरो 13 नम्मर हो यह 13 नम्मर टर्मिल जून चाहिए हमन चाहिए आझ यह 14 नम्मर टर्मिनल हो यह एन्व न हो खासमा यह आझ चाहिए 15 नम्मर ंची यह तरह यह योटा कर्या मल्म ढ़के झून्चा कि यहाँ यह ।कोराम स्योक्णि शून छाहिए यह जोक्णि शोक्णि भॉब रसे यह यह खासमा देखी रहा थेक्षा यो activate भाको खन्ड माई यो हम्रो जुन 14 नमर पहला के थियो without activation मा नर्मल कंडिशन मा यो थियो खास्मा एनो जबा आमी सबई connection गर दिन छाओ और सबई parameter ओक्के छाओ बने त्यो केस मा मात्र आमी लाई थाच यो relay activate हुन्छा ते भाक को बेला activate भाक को बेला चाहिए हमरो यो circuit डाइग्राम दियेको ते वारा येस तो आमी बनेको यो 14 नमर जुन चा एनो हो रा 15 नमर एन्ची हो इस मान न जुकनू वाला यो L1 power on को L2 trip को मिन्स L1 बली राचा वने power on चा L2 बली राचा वने trips वने रा पूझनू परचा कुने fault आचा वने रा पूझनू परचा या और को चाहिए माले यो डाइग्राम लियेको येस मा चाहिए एकदम completely clear होंचा यो हमी पहिला connection गरनू बन्दा power supply दिनू बन्दा पहिला को condition हो येक्च्वल कंडिशन हो आणो येस मा किये चाहिए यहां है रना सकनून चाहिए यो 1,2,3 यो तीनोटी टर्मिनल हो यो तीनोटा phase हो आर वाइबी connect गरना लाई अनि या 7 नमबर रा 8 नमबर जून auxiliary contact हो याँ 4,15 वोल्ट हामी connect गरना सक्चाहूं और यो 13 नमबर जून भो हम्रो common terminal भो तो 14 नमबर हम्रो अगी नहीं बने आथे यो NO रा 15 नमबर हम्रो NCO यह समा किलियर चाहिए यह सिस्टम मा connect गरे आचाहिए यह actual condition को हो यह समा SD हुन चाहिए यह सब्बई apply गर दिन चाहिए यह फेरी आवच्चे गर चाहिए सब्बई पारामेटर ओक्के वाने तेस पचि इनरजाय जुन चाहिए आनी तेसपचि यह contact तेन जुन चाहिए यह NO अब NC बन चाहिए NC नम बन चाहिए NO नर्माली ओपन बाइब तो यह चाहिए आमरो ओवर भी ओओ अब यह कनेक्शन गरनु बंदा पहला यह सब्वई आमी पहला हेडी शकनु परे बुजी शकनु परे अन्टेस पछी कनेक्शन तीरा आमी मुव गरनु परे तो अब यह वीज़ी अच्ऐस डㅋ फेलियर रे ले यू मूड़ल हम लें के केए प्रोटेक्शन दीन सब्चा था guitars केस माना चाहिए यह तेले से भी। केस्विच उनलाइब भाहा शी'll सब्यावन На Brahfer जो दो प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन देत प्रोटेक्शन क्यान तो मोच मा पने यो प्रोटेक्ट गप सिस्टम लाईब और हम्रोटेक्शोय सेक्वेंस पन Нאלस पाला के यो प्रोटेक्शन बाति यो प्रोटेक्रट गप इबरं सहीए यो वियूत़स डेन से अभेंस वन दोखो efforts त्यस मा एक्च्वाली आमी कास्ट री कनेक्ट करचू तितीर लाइड़ याँ चाही महें माखने के गर्याचू यो मोखने लिएको यो चाही थी फेज मोटर हो थिक्षा महें इसमा चाहिए motor starter मा detail मा जा देना हूँ किना मने आमी चाहिए यो focus गवर राचु phase failure relay को लागी जबाँ आमी motor starter को series नहीं start गरचु motor को त्यसमा चाहिए आमी complete motor starter को कुरा गरचु DOL, star delta, soft starter, VFT, सब्बभी को त्यसमा कुरा गरचु एसमा simply मैंले क्ये गरे आचु यो यो three phase induction motor लाई मैंले यो contractor बाटा चलाई रहाचु ठीक्छा यो contractor हो आमरो A1, RA2 आमरो coil terminal हो contractor को ठीक्छा एसमा क्ये गरे आचु याँ चाहिए आमरो bus बार हो चारोटा R, Y, B वानो नेवटा cable नहीं हो बुजिन्चर एसमा चाहिए आमरो neutral four core cable नहीं भनाऊ नहीं यो four core cable हो आमरो एसमा आमी connection ले आचु याँ connect गवार दे आचु इसको input terminal मा contactor को और तेसको output terminal बाटा मैंले याँ चाहिए यो motor लाई connect गवार दे आचु यो three phase यो condition मा अईले चाहिए आमरो motor stopped हो अब एसमा चाहिए आमी के गरशाँ अब यहता चाहिए महले coil supply लाई यो यहाँ चाहिए यहलो 220 volt SC operated UO contractor चाहिए आमी फेज supply लिये को यह 220 volt को सिंगल फेज यह बाटा महले तार लिये रा के गर आचु तेरा नंबर कोमन टर्मिनल मा कनेक कर दिया आचु र एसको 14 नंबर जुन एनो टर्मिनल हो एसको बाटा हमी ले के गर आचु यह A1 टर्मिनल मा कनेक कर दिया आचु अब यह सोचनु पर चाहिए को अब हमी लाए था चाह यह All Good Condition मा के हुन चाह यह Activate हुन चाह अनि यह के बन चाह एनो जुन चाह यह NC बन चाह एनसी बनने बिदके यह के गर चाह हम्रो गुड कंडिशन मा यह Motor On हुनु पर रा इनकेस केई Fault आया बने यह Off हुनु पर ते वरामी त्यो सोचे रा पहला ने यह NONC को कस्री Use Linear बने यह आफ़ाई सोचनु पर चाह ठीक्सा अब यह कंडिशन मा अईले Relay Activate चाहिन अब सपोज माईले यहां चाहिन पहला Connect गर दे आर वन नमबर टर्मिनल मा वाई टू नमबर मा रभी थ्री नमबर मा अनि यहता एक्जोलरी कंटेक्ट पनी द्योटा फेज वाट माईले यहां 415 बोल्ट माईले यहां Connect कर दे यो यहां पहले यहां पहले Connect कर दे यहां अब यहता वाटा हमी कताई मानु नहीं यहां चाहिन यहां यहां ब्रेकर राख्या चाहिन यहां यहां पहले अन गर आ चाहिन नहीं ते बारे S माँ चाहिन अईले पावर चाहिन अब क्यों उन्छा ON उन्छा ON गर दिया वहने आवब पावर S मा R, Y, B फेज सबई आउंछा अब आउने बिदकाई यह क्यों यहां पनी जान चाहिन यहां चाहिन यहां पनी आमरो कंट्रेक्टर को इन्पुट टर्मिनल मा तीन ओटै फेज यहां आँछा अब यह कंट्रेक्टर जब समा ON हुदैने तब समा यह मोटर स्टार्ट हुदैना अब यह अनकास्नक क्यों आटक्टर के बाट कंट्रोल वहीरा था यहताको यह फेज फेल्यार रिल्योर पाटक्रोल वहीरा था जब समा यह ब्रिन सिग्णल यहलां दीदाईना तब समा यह WITH कंट्र्वन आउन्हों देंना सो अब के गर denselit अब पाई यो आरवाई बी अब येले एनलाइज गर छा हामरो तीन ओटाई फेज एवलेबल छाकी छाईना छा अब तियो पनी चेक गर ठीक छा तेस पची फेज सिक्वेंच आरवाई बी मा छाकी छाईने तियो पनी ठीक छा अब फेज बोल्टेज अन बैलेंस छाकी छाईना छाईने बने ओके छाउए अबने ये ले ओके अब तीन ओटेज सब्वई कुरेशंऑ ओके गरेगा अब येले बहांच अब येले बहारा शाईनले डहा हतुर्ची काने तेलाई अब इनर्जाइज गर छो अब एल्ले की गर छा आप नो सेबन नेंबर ट्रार्मिनल में यो यो एल्ले चाहिए अब इनर्जाइज यो अब रिले एक्टिवेट होंचा रिले एक्टिवेट बहा पाछी आब क्योंचा यसको कोंट्यक्ट चेंज उन्चा अनो बाट यह ग्रिन इंडिकेडर पनी बोलना थाल चा अव्सक यह पावर जुन यह अठकी राथ यह केश मा यहले बातव पाई यह री बातव पाउने बीदके यहां यह यह कॉंटैक्टर ले फिज सप्लाई पाउ। यो coil supply, contactor को coil terminal ले supply पायो और यो क्योंचे इनर्जाइड हुँचा अब यो contactor ON हुँचा अब यो circuit लेके गाँचा मेख गाँचा मेंच जोड़ अब जोड़ यो बने यो score output terminal बाटा अब यो motor ले power पाउने भो, power पाउने बितके के हुँचा अब यो motor अब यो start हुँचा अब रॉनिंग कंडिशन भाचा अब हम्रो यो सब्बोई OK से पारामेटर अब सब्बोई ठिक्छा अब यो हम्रो motor चली रहाँच अब सपोज in case यो हम्रो R फेजने ब्रेक हो या अब यो कंडिशन मा क्या हुँचा अब ब्रेक भो या चाहिए आब आर फेज हुँचा यो क्टिवाटर चुटियो या केई सप्लाइब पायाना ब्रेक भो त्यो कंडिशन मा क्या हुँचा यो इसको कंडिशन मा हुँचा अब यो 14 नमबर अईले nc हो अब यो n o बन्चा अब यहां बाटो पायाना अब यहां बाटो पायाना और येता चाहिए यो पायर जाना देने यो कंड़क्तर को कव κάνसर समा मा कंड़क्तर को क्वायल पनी वाटो पायान पांदेना यो Denergाईज हुँचा यह गंटक्तर हुचा अब आफिदक आउप को बैतकर मोटर पनी यहБượं पांदेना अन्युआ पनी istop turn छा च्वो ये शिरी नहीं चाहिए हमरो ये वट एक्जाम्पल है रहे हो कि face failure ये थी face कुने आउट भावं वने ब्रेक भावं हने तिये case मा चाहिए हमरो motor लाइ ये सरी जोहाऊना सब्केन छ च्वो ये श Ekti नहीं हमरो ये face failure relay काम गर छा च्वो और को वीडियो मा हाम आटो स्टार्ट जुन डीजी गर्षों इनकेस लाइन गौक बेला तेसमा चाहिए हामी तरह मोडल चाहिए हामी फरक फरक तेसमा गर्षों तेवरा मोडल को पनी जनकारी हुन चाहिमी लाए फेज फेलियर रिले को तेसमा चाहिए हाम भी एसपी डीवान को कुरा गर्यों और कोमा भीस्पी डीटू को रा भीसी एफ डीटू को कुरा गर्शाँ तेसमा चाहिए ठीक्छा एसमा चाहिए अजय दू गटा मो वीडियो फेज फेलिया रिले मा थी बनाऊ चाहिए अली वीडियो लाम भापन केचान्या धार्य पुर्पक हेरनुस यह बुजना सकना उन्छा आसा गर्दा चुकी यह बुजना भाला थैंक्यू फो वाचिंग दिस वीडियो आमी फेरी बेटावला अरको वीडियो मा